Hello students, welcome back to chapter 6, fun with give and take अभी आप open करोगे text book में page number 85 तो देखो सबसे पहले क्या लेखा है, find the missing numbers look at the number patterns, write the missing numbers तो अभी हमको कुछ missing numbers दिये हैं, वो हमें find करने हैं according to the number pattern, ओके, now see ए में क्या question है, 100, 200, 300 तो इस तरह से हमको क्या pattern दिया है, 100, 100 forward counting तो 300 से हम 100 forward count करेंगे, तो क्या आएगा, 400 then 500, then 600 already लिखा है, उसके बाद 700 तो इस तरह से हम missing numbers फिल करेंगे now next, number 2, सबसे पहले हमको दिया है 900 then 800, then 700, तो क्या है यह 100, 100 का backward counting है तो 700 से हम 100 backward counting करेंगे, तो क्या answer आएगा, 600 600 से 100 backward जाएगे, तो क्या आएगा, 500 तो देख ओपर लिखा है, 600, 500, then 400 already लिखा हुआ है फिर से 400 से 100 backward जाएगे, तो क्या आएगा, 300 okay, now next, c, 50, 100, 150, 200, तो क्या दिया है, 50, 50 का forward counting दिया है तो 200 के बाद 50 forward counting करेंगे, तो क्या हैगा, 250 250 के बाद 50 forward count करेंगे, तो 300, 300 के बाद 350, then 400 okay, now next, d, d में क्या लिखा है, सबसे पहले 300, then 250, then 200 तो इसमें क्या दिया है, 50, 50 का backward counting दिया है, तो 200 के बाद हम 50 backward जाएंगे, तो क्या होगा, 150, then 100, and then 50, okay now next, e, e में सबसे पहले हमको blank दिया है, उसके बाद दिया है 25, then 35, then 45, तो इसमें क्या दिया है, हमको 10, 10 का forward counting दिया है but 25 से पहले जो blank है, उसमें क्या होगा, backward counting होगा तो 25 में से 10 backward जाएंगे, तो क्या हैगा, 15 आएगा, okay उसके बाद 45, 45 के बाद 10 forward जाएंगे, तो 55, 55 के बाद 10 forward counting करेंगे, तो क्या हैगा, 65, okay तो according to the pattern हमको answers लिखने है now F, 280, 260, 240, तो उसे हमें क्या pattern पता चल रहा है, 2020 का backward counting है okay, तो 240 के बाद 20 backward count करेंगे, तो क्या हैगा, 220 उसके बाद 20 backward जाएंगे, तो 200, ओके, और उसके बाद 20 backward जाएंगे, तो 180 and then 160, ओके now next, G, 125, 150, 175, 200 तो हमको क्या पतला चल रहा है, 25 का forward counting है तो 200 के बाद 25 forward जाएंगे, तो क्या answer आएगा, 225 and then 225 के बाद 25 forward जाएंगे, तो क्या आएगा, 250 already लिखा है text book में, ओके, उसके बाद 250 से 25 forward जाएंगे, तो क्या answer आएगा 275 and then 300 ओके, तो उस तरह से according to the pattern हम सारे answers लिखेंगे ओके?